एक समय की बात है, एक बार वहाँ तीन छोटे सुअर थे, जिनका नाम सोनू, मोनू और गोनू था। सोनू भूसे के घर में रहता था, मोनू लकड़ियों के घर में रहता था और गोनू ईंट के घर में रहता था। एक दिन एक बड़ा भेड़िया सोनू के घर पर आया और उसने कहा, मैं हल्ला मचाऊँगा और तुम्हारे घर को उड़ा दूँगा। उसके बाद वह गुस्सा हुआ और उसने खूब दम लगाया और उसने उसके घर को उड़ा दिया। तभी सोनू मोनू के घर भाग गया। भेड़िया मोनू के घर पे भी पहुँच गया। उसने कहा, मैं हल्ला मचाऊँगा और तुम्हारा घर उड़ा दूँगा। इसी तरह उसने मोनू का घर भी उड़ा दिया। उसके बाद सोनू और मोनू दोनों का घर तो टूट गया। तो उसके बाद सोनू मोनू कहाँ गए? गोनू के घर गए और भेड़िया गोनू के घर भी पहुँच गया और उसने वही बात वहाँ फिर से कही कि मैं खूब तेज चिल्लाऊँगा और तुम्हारा घर उड़ा दूँगा, तोड़ दूँगा। लेकिन गोनू के घर को वो नहीं तोड़ पाया। क्यों? क्योंकि गोनू का घर तो ईंट का बना था। उसके बाद भेड़िया वहाँ से भाग गया और वो गोनू के घर को नहीं तोड़ पाया। फिर सोनू, मोनू और गोनू खुशी खुशी ईंट के बने घर में साथ साथ रहने लगे। इस प्रकार हमें क्या पता चलता है कि जब भी हमें घर बनाना चाहिए तो वो बहुत ही मजबूती के साथ बनाना चाहिए। Thank you.